Hello friends, welcome my YouTube channel hema ke vrat katha upay channel में स्वागत है आप सभी का। कैसे हो फ्रेंड आप सभी, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव अवश्य ही लिखें। आज मैं आपको लड़का होने के चार लक्षण बताऊंगी जिनसे आप पता कर सकते हैं अगर आपके साथ भी यही बदलाव आ रहा है प्रेगनेंसी के टाइम। इनमें से आपके कोई सा भी लक्षण आपको अगर दिख रहा है तो आपके 100% लड़का ही होगा, यानी कि बेटा ही होगा। दोस्तों, उसकी जानकारी देने से पहले जो मेरे चैनल पर न्यू है प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साइड में बेल आइकन बटन को प्रेस करें मेरी आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए। दोस्तों, प्रेगनेंसी के टाइम बहुत सारे चेंजेस आते हैं, गर्भवती स्त्री के अंदर बहुत सारे चेंजेस आ जाते हैं, नए नए सिम्टम्स देखने के लिए मिलते हैं। उनमें से ये चार लक्षण मैं आपको बता रही हूँ कि आपके अगर ये सटीक बैठते हैं तो आप समझ सकते हैं, आप घर पे ही इसका पता कर सकते हैं कि लड़का है या लड़की। दोस्तों, सबसे पहला जो लक्षण है वह है वॉमिटिंग। मॉर्निंग में अगर आपको ज़्यादा वॉमिटिंग होती है, मॉर्निंग वीकनेस है, तो आप इससे पता कर सकते हैं कि ये पलने जो वाला बच्चा है, आपके पेट में जो बच्चा पल रहा है वह लड़का ही है। क्योंकि मॉर्निंग वीकनेस जो होती है और वॉमिटिंग वगैरह बहुत ज़्यादा होती है सुबह के टाइम, तो इससे आप पता कर सकते हैं ये लड़का होने का संकेत होता है। दोस्तों, दूसरा जो लक्षण है, अगर प्याज और लहसुन आप काटते हैं किचन में या कुछ भी बनाते हैं या देखते हैं खाने की चीज़ में और आपको स्मेल आने लगती है, आपको बेचैनी होने लगती है, तो इससे आप जान सकते हैं ये लड़का होने का शुभ संकेत माना जाता है, ये लड़का होने का ही लक्षण माना जाता है। तीसरा जो लक्षण है, कमर में दर्द रहना। अगर प्रेगनेंसी के टाइम आपकी कमर में दर्द बना रहता है, आप पे बैठा नहीं जाता है, सीधे लेटा नहीं जाता है और आपकी कमर में दर्द बना रहता है, तो इससे आप आसानी से पता कर सकते हैं कि आपके पेट में जो बच्चा पल रहा है वह लड़का ही है, क्योंकि हमेशा लड़के के टाइम पर कमर में दर्द रहता है। चौथा जो लक्षण है वह लक्षण है पैरों में सूजन आना। पैरों में सूजन आती है लड़के के टाइम, हमेशा पैरों में सूजन आ जाती है, स्वेलिंग बढ़ जाती है, जरा सी देर बैठते हैं तो पैर अपने आप सूजन से भर आते हैं। यह भी एक लड़का होने का संकेत माना जाता है, शुभ संकेत माना जाता है।
ये जो चार लक्षण मैंने आपको बताए हैं, लड़के होने के सौ परसेंट सही नहीं होते, लेकिन ये गलत भी नहीं होते, 95% ये सही बैठते हैं। ये चार जो मैंने लक्षण बताए, ये लड़का होने के शुभ और संकेत बताए हैं और शुभ लक्षण बताए हैं। ये सटीक लक्षण हैं। इनको पहले बहुत सारी महिलाओं के अंदर ये चीज़ मैंने नोटिस की कि ये लड़का होने के संकेत हैं। उनके अंदर भी यही बदलाव आए थे, जबकि हर औरत के अपने अपने प्रेगनेंसी के टाइम अपने अपने चेंजेस आते हैं, सिम्टम्स अलग अलग होते हैं, लेकिन ये जो लक्षण मैंने आपको बताए, यह लक्षण बहुत सारी महिलाओं के अंदर यही लक्षण पाए गए थे और मैंने सोचा अपनी फ्रेंडों के साथ भी शेयर करूं इस चीज़ को। मेरे खुद के साथ भी यही सब हुआ था। तो मैंने आपको चार लक्षण बताए हैं, आप भी इन लक्षणों को देखें, अगर मैच करते हैं, इनमें से अगर आपको दो लक्षण भी मैच करते हैं, सटीक बैठते हैं, तो आप समझ सकते हैं कि आपके घर में पलने वाला जो बच्चा है वह लड़का ही है। video पसंद आए तो video को आगे शेयर करें। जय श्री कृष्णा, राधे राधे।